हेलो प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग Exercise 10.5 का Question Number 4 करने जा रहे हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और एक छोटी सी मैं अपनी गलती बताना चाहूँगा कि पिछले वाले दो वीडियो में मैंने आपको Question Number 2 और 3 में जहाँ जहाँ पर मैंने आपको बताया था ना कि हमारा जो क्वाड्रिलेटरल वाला थियरम है वो 10.9 है, एक्चुअल में 10.9 नहीं 10.11 है, मैंने ध्यान नहीं दिया था, मैंने सोचा 10.8 के बाद वही 10.9 में दिया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। 10.9 में दूसरा थियरम है, वो जो हमारा क्वाड्रिलेटरल वाला अपोजिट साइड के एंगल जो होते हैं हमारा आपस में सप्लीमेंट्री होता है, वो जो थियरम है वो 10.11 दिया हुआ है। तो जहाँ जहाँ पर मैंने वो बताया था वो आपको थोड़ा सा ध्यान देना, ठीक है। चलो इस वाले वीडियो में हम लोग इसे सीखने वाले हैं कि हमारा जो सेगमेंट होता है सेम सेगमेंट, यहाँ पर जो हमें दिया हुआ क्वेश्चन ना ये उससे रिलेटेड है। इसमें बोल रहा है कि हमारा एक फिगर बना हुआ है 10.38, इसमें A B C sixty nine degree का है, यहाँ पर दिख रहा है, और ए सी बी जो है वो 31 डिग्री का है। अपने को ये बी डी सी वाला जो एंगल है ये फाइंड करना है। अब इसे कैसे फाइंड करना है, यहाँ पर कौन सा थियरम लगेगा, आइए मैं आपको जल्दी से कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो यहाँ पर हमने ये डायग्राम बना लिया है। अब सबसे ध्यान से देखो कि अपने को अगर ये एंगल फाइंड करना है, अगर हमें यहाँ पर ये वाला एंगल दिया रहता, ये कंप्लीट एंगल दिया रहता, तो हम लोग एंगल सम प्रॉपर्टी लगा करके ये निकाल लेते आसानी से। लेकिन ऐसा नहीं है, हमें ये जो दूसरा वाला ट्रायंगल है ना जिसका नाम ए बी सी है, इसका एंगल दिया हुआ है बी वाला, और इसका ए बी सी का ही ये जो सी में बन रहा है ये एंगल दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस एंगल ए को फाइंड करेंगे, क्योंकि एंगल ए और एंगल डी है ना ये आपस में इक्वल होते हैं, और यही चीज़ अपने से कहता है थियरम नंबर 10.9। पिछले बार जो 10.9 बार बार मैं बोल रहा था, एक्चुअल में वो 10.11 था। 10.9 में जो हमें थ्योरम दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हमारा जो एंगल बनता है सेम सेगमेंट पर, जैसे कि ये अगर मान लो एक लाइन है तो इधर का एक सेगमेंट हो गया और उधर का एक सेगमेंट हो गया, तो सेम सेगमेंट पर बनने वाले जो एंगल्स होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। ओके, तो हम लोग को एंगल ए फाइंड करना है, ये ऑटोमेटिक निकल जाएगा। तो वो कैसे फाइंड करेंगे, इसमें हम लोग लिखेंगे in triangle A B C. अब ए बी सी के अंदर हमारा जो एंगल नंबर ए है प्लस एंगल नंबर बी है और प्लस एंगल नंबर सी, इन तीनों का जो सम होगा वो 180 होगा। हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी है ये, तो angle sum property of a triangle steps आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारे पास एंगल ए का तो वैल्यू नहीं पता है, बी और सी का वैल्यू पता है, तो वो हम लोग पुट कर लेते हैं। ए प्लस में बी की जगह पर 69 डिग्री और सी की जगह पर 31 डिग्री इक्वल टू साइड में 180 डिग्री हो जाएगा। इन दोनों को प्लस करेंगे तो 69 और 31 100 हो जाएगा, 100 को उधर ट्रांसफर कर दो तो एंगल ए इक्वल टू हो जाएगा 180 डिग्री और माइनस में 100 डिग्री। तो यहाँ से हमारा एंगल ए जो है वो निकल गया 80 डिग्री का। तो एंगल ए अगर 80 का है तो एंगल डी भी 80 डिग्री का होगा। इसको आप लोग ऐसे लिखोगे, angle A is equal to angle number D, और दोनों जो होंगे हमारे वो 80 डिग्री के होंगे। अब ये क्यों हुआ, तो यहाँ पर आप लोग एक थ्योरम ये चीज जरूर लिख देना जो हमारा 10.9 में दिया हुआ है कि जो एंगल्स होते हैं सेम सेगमेंट में किसी भी सर्कल के वो आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग इसको ऐसे लिखोगे, angles in the same segment, same segment of a circle, of a circle are equal, यानी कि जो सेम सेगमेंट में एंगल होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं, और यही अपने को 10.9 में दिया हुआ है। बस ये हमारा सॉल्व हो गया। ये जो हमारा डी है इसी को अपने को बोला गया था, वहाँ पर नाम बड़ा सा नाम दिया हुआ था, बी डी सी दिया हुआ था, तो आप लोग इसको आखिरी में जब आंसर लिखोगे तो बी डी सी नाम दे देना कि एंगल बी डी सी जो होगा वो 80 डिग्री का होगा। इसको ऐसे बॉक्स में क्लोज कर दो ताकि टीचर को चेक करने में आसानी हो। कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। I hope आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट हो तो इंस्टा और टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप हमें फॉलो कर लीजिए और अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं।